हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का मेरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं Sahil Charaya तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं। सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। तो स्टूडेंट, हम आ, सभी ने जो नई सीरीज शुरू की है that is 1500 plus question for upcoming examination, जिसमें आपका RBI असिस्टेंट भी है। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसकी आज अपने नेक्स्ट वीडियो को टारगेट करने वाले हैं, that is very very important for exam point of view. तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, कवर करते हैं। अगर आपने पहली वाली वीडियो नहीं देखी, इसके अलग अलग पार्ट आ रहे हैं, उसे आप जरूर जरूर कवर कर लेना। अगर आपको कोई भी डाउट क्लियर करना है या पीडीएफ चाहते हैं तो आप मुझे टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं Sahil Charaya, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है जिससे आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। और I am also verified educator on Unacademy, तो Unacademy ऐप को ओपन करिएगा, सर्च करिएगा Sahil Charaya, और आपको जितनी भी मेरे फ्री सेशन है उसकी जो डिटेल है वो आपको मिल जाएगी, उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और अगर आपने अभी तक ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है Unacademy के, तो जरूर इंस्टॉल कर लीजिएगा, अपने नंबर से लॉगिन करिएगा और सर्च करिएगा Sahil Charaya. तो चलिए शुरुआत करते हैं आपके आज के सेशन की, और पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन आपको दिया गया है, which of the following refers to the forging of the return address on an email to show that the email messages appear to come from someone other than the actual sender. मतलब आपका यहाँ पर क्या क्रिएट किया जा रहा है, यहाँ पर आपका क्रिएट किया जा रहा है एक तरह से फेक आइडेंटिटी, ठीक है। जो मैसेजेस हैं वो एक्चुअल सेंडर से ना कर किसी दूसरे से आ रहे हैं, किसी फेक से आ रहे हैं, उसे क्या बोलेंगे वो आपको बताना है। जल्दी से बताइएगा आपका सही आंसर है वो क्या होगा। That is very very simple question जो आप आराम से कवर कर सकते हैं, टारगेट कर सकते हैं। पोल शुरू कर देता हूं, टाइमर। तो आपका जो सही आंसर होने वाला है that is spoofing. Option number one आपका बिल्कुल सही उत्तर है। अब स्पूफिंग बेसिकली क्या होता है? स्पूफिंग का मतलब ही अगर आप हिंदी में बोलूंगा that is बहरूपिया।
बहरूपिया बना जाता है, जिसके अंदर क्या होता है, आपका ट्रू आपका पर्सन ना दिखाकर कोई और आपका टारगेट किया जाता है। ठीक है, very good morning, very good morning all. Next question आप सभी के लिए, dash include the file name and possibly a directory और ए फोल्डर। इनमें से क्या है जो फाइल नेम भी रखेगा, उसकी लोकेशन प्रॉपरली, उसकी डायरेक्टरी कौन से फोल्डर से बिलोंग करता है वो आपको बताना है। पोल शुरू है, पार्टिसिपेशन कीजिएगा और पांच ही हैं आपके ऑप्शन, इनमें से आपको आंसर करना है। वेरी नाइस, आपका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका फाइल स्पेसिफिकेशन। स्पेसिफिकेशन के अंदर हमारे पास ऑल इंफॉर्मेशन होती है। जैसे आप कोई नया मोबाइल लेने जाते हैं तो मोबाइल जब आप लेते हो तो उसकी स्पेसिफिकेशन देखते हो क्या आप, कि स्पेसिफिकेशन के अंदर आपको क्या क्या चीजें मिल रही हैं, है ना, क्या कॉन्फ़िगरेशन है, कौन सी लोकेशन से है, ओरिजिन कंट्री कौन सी है उस प्रोडक्ट की, ये सारी चीजें आपको बताता है। तो ये आपकी इंफॉर्मेशन है। फाइल नेम भी रखेगा, उसके डायरेक्टरी या फोल्डर की इंफॉर्मेशन भी रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, most mail program automatically complete the following two part in an email. बताइएगा सही उत्तर क्या होगा। नहीं आशुतोष, आ, आपकी जो क्लासेस हैं सीए की वो कल से शुरू करूंगा मैं। बाकी जो आपकी आज का पैटर्न है वो वैसा का वैसा ही रहेगा Unacademy पर जो आपकी स्पेशल क्लासेस चल रही हैं। आपका सही उत्तर होगा from and date, option number two आपका बिल्कुल सही उत्तर है। देखिए that is very very important and simple question. आप जब भी कोई मेल भेजते हैं, क्या आप अपने खुद का एड्रेस लिखते हो उसमें कि मैं मैसेज भेज रहा हूं? और दूसरा, क्या कभी आप डेट लिखते हो किस डेट को आपने भेजा है? लेकिन ये दोनों चीजें आपको मिलती हैं भाई, है ना। आप क्या लिखते हो, जो ओन एड्रेस होता है उसे हम फ्रॉम बोलते हैं, जो रिसीवर एड्रेस है जिसको आप भेजना चाहते हो उसे बोलते हैं हम टू। तो टू है वो आपका यहाँ पर आप खुद राइट करते हो, लेकिन इन दोनों को आपको भरने की जरूरत नहीं है, आप ये आपको भरा भराया मिलता है। ठीक है, दे पोल नहीं है, that is a timer, timer based. Poll Unacademy पर आपकी होती है जो क्लास, साढ़े तीन बजे आपकी क्लास होती है, वो आपकी रेगुलर रहेगी, साढ़े तीन बजे आज से शुरू करेंगी, दो दिन की उसमें छुट्टी थी, ठीक है, ड्यू टू सम ओकेजन। तो आज से आपकी रेगुलर जो है Unacademy पर क्लासेस शुरू हैं, तो उसे आप कवर कर सकते हो। साढ़े तीन बजे आपकी स्पेशल क्लास है, ठीक है। एंड बाकी जो प्लस क्लासेस हैं दो बजे और सात बजे वो भी आपकी चलेंगी।
और डेफिनेटली एक बात और कहना चाहिए, that is very important, happy Janmashtami, ठीक है। Next, Java was introduced by which among the following organisation? बताइएगा सही उत्तर आपका क्या होगा। तो आपका सही उत्तर है जावा जो है वो आपका इंट्रोड्यूस्ड हुआ था सन माइक्रोसिस्टम के द्वारा, ठीक है। इसके जो इन्वेंटर हैं, जो पर्सन माने जाते हैं, वो हैं जेम्स गोसलिंग। कब बनी थी? उन्नीस सौ पिचानवे के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, which protocol does ping use? किस प्रोटोकॉल में पिंग का यूज होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपका सही उत्तर जो होगा that is ICMP, internet control message protocol. इसमें क्या होता है? पिंग यूज होता है। अब पिंग क्या होता है उसे समझ लेना। पिंग का मतलब है कि आपका जब भी हम स्पीड चेक करते हैं, कोई नेटवर्क हम यूज करते हैं, उस नेटवर्क के अंदर कोई भी मैसेज कितना जल्दी रिस्पॉन्स कर रहा है, कितना जल्दी पहुंच रहा है, उसे बोलते हैं हम पिंग। जैसे आप कभी भी आपने ओकला पर या फिर कुछ वेबसाइट है जैसे स्पीड टेस्ट डॉट नेट, वहां पर कभी स्पीड चेक करते हो, है ना, तो आपको सबसे पहले वो देता है पिंग, फिर देता है आपको अपलोड स्पीड, और फिर आपको देता है डाउनलोड स्पीड। और पिंग के अंदर वो आपको क्या देता है आंसर में, आपको देता है सेकंड से, माइक्रो सेकंड में आपको बताता है, दस माइक्रो सेकंड या ट्वेंटी माइक्रो सेकंड। इसका मतलब क्या है इस माइक्रो सेकंड का? एमएस का मतलब है माइक्रो सेकंड। इसका मतलब है कि आपका जो नेटवर्क है उसके अंदर डाटा कितनी जल्दी पहुंच रहा है, ये आपका पिंग बताता है। अगर आपका पिंग कम होगा तो ऑब्वियस सी बात है आपकी स्पीड क्या होगी, ज्यादा होगी। अगर आपकी पिंग क्या है, लेस है, तो आपका नेटवर्क क्या है, बढ़िया है, ठीक है, network is better. Next question आप सभी के लिए, black box testing sometime called, black box testing को किस नाम से जाना जाता है, ये आपको बताना है।
That is also very important question. Testing की टाइप है, आपको बताता हूं जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, उसे आपको कवर करना है। तो देखिए ब्लैक बोर्ड टेस्टिंग आपका मतलब क्या है कि ब्लैक बॉक्स में हो रही है, इसे आप इस तरह से याद कर सकते हो। अगर कोई ब्लैक बॉक्स के अंदर आप कोई भी काम करोगे, आपको अंदर वाला पार्ट दिखेगा कि आप ब्लैक बॉक्स में क्या कर रहे हो। जैसे आप जादूगर देखते हो, कोई मैजिशियन देखते हो, अगर वो ब्लैक बॉक्स के अंदर कोई भी आपका काम कर रहा है तो हमें दिखता थोड़ी अंदर वो क्या कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया ब्लैक बोर्ड टेस्टिंग का? ब्लैक बोर्ड टेस्टिंग का ये मतलब हो गया कि इस टेस्टिंग के अंदर अंदर कोडिंग में क्या हो रहा है हम वो चेक नहीं करेंगे, लॉजिक क्या लग रहा है वो चेक नहीं करेंगे, हम ये देखेंगे हमें अपना डिजायर डिजायर्ड जो आउटपुट है वो मिल रहा है नहीं मिल रहा, मिल रहा है दैट्स ओके, ठीक है। तो इसे हम बिहेवियरल टेस्टिंग के बारे में भी जानते जानते हैं। दूसरा है आपका white box testing. White box में क्या हो गया, जिसमें अब आपको इंटरनल कोडिंग के बारे में पता होगा, हम उसे भी देखेंगे, हमने लॉजिक भी सेट करेंगे, that is called white box testing, जिसमें हर एक कोड हर एक चीज आपकी चेक होगी। और इसका अल्टरनेट नेम भी है, दैट इज ग्लास टेस्टिंग, इसे हम ग्लास टेस्टिंग भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, disk access time are measured in, जो किसी भी डिस्क का एक्सेस टाइम है वो किसमें मेजर्ड होता है वो आपको बताना है। बताइएगा सही आंसर क्या होगा। That is measured in millisecond. Option number two आपका बिल्कुल सही उत्तर है। मिली सेकेंड के अंदर हम इसे क्या करते हैं, मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, dash attempt by individual to obtain confidential information from you by falsifying their identity. बताइएगा सही उत्तर क्या होगा। लास्ट ईयर पेपर में इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था आरआरबी के अंदर, तो उसे बोलते हैं हम phishing trips. Option number one आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, phishing trips. Next, an image editing software in which we can draw and edit image is, बताइएगा सही उत्तर आपका क्या आएगा। इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर कौन सा है? देखिए scam that is a very big thing, तो ट्रिप्स है मतलब छोटा काम है, स्कैम में आंसर नहीं जाएगा लास्ट क्वेश्चन का। इमेज एडिटिंग सॉफ्टवेयर बताना, इस तरह से सॉफ्टवेयर की इंफॉर्मेशन कई बार देखा है एग्जाम में पूछी गई है। कल पंजाब कोऑपरेटिव बैंक का एग्जाम था, आप सभी को पता होगा, एंड उसका जो पेपर है that is very easy, पंद्रह क्वेश्चन आते हैं उसमें कंप्यूटर के, तो उसका पेपर काफी ज्यादा आसान आया था। तो मैं पूरा पेपर आपके साथ डिस्कस करूंगा आज की क्लास में और आप चेक कर पाएंगे कि कैसा पेपर आया है और आपके कितने मार्क्स आते हैं। तो जितना मैंने थ्योरी में करवाया हुआ था Unacademy पर, जितनी मेरी क्लासेस हुई हैं थ्योरी की या फिर आपकी प्रैक्टिस की, सारा पेपर उसी में से आया, क्योंकि सिंपल था तो ऑब्वियस सी बात है सारी चीजें कवर्ड थी क्लास के अंदर। Next question, FTP is better than HTTP because, काफी सिंपल क्वेश्चन आए थे कल। यस देव, तो सभी के साथ पेपर डिस्कस करूंगा, मैं कोशिश करूंगा एक और सेशन आपका लेने की आज, जिसमें मैं पेपर आपके साथ डिस्कस करूंगा। और बिहार कोऑपरेटिव बैंक का जैसे एग्जाम होता है उसका पेपर भी मैं कोशिश करूंगा आपके साथ साथ के साथ ही डिस्कस करूं। तो एफटीपी बेटर क्यों है ये आपसे पूछा है। सबसे पहले तो ये आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एफटीपी क्या काम करता है और ये होता क्या है। This is file transfer protocol, ठीक है। दूसरा, ये आपका टीसीपी कनेक्शन यूज करता है। टीसीपी कनेक्शन का मतलब क्या हो गया कि ये आपको एक्नॉलेजमेंट देता है कि भाई आपका जो मैसेज है वो प्रॉपरली पहुंचा या नहीं पहुंचा। किस काम आता है? फाइलों को ट्रांसफर करने के काम आता है, मतलब अपलोड एंड डाउनलोड करने के काम आता है, ठीक है जी। पोर्ट नंबर इसके कितने होते हैं? दो होते हैं, बीस और इक्कीस नंबर। अब दो पोर्ट हैं, इन दोनों पोर्ट का अलग अलग अपना इंपॉर्टेंस है। एक आपका डाटा ट्रांसफर के लिए पोर्ट यूज होगा, दूसरा कंट्रोल सिग्नल के लिए यूज होगा। तो अब यहां पर आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल गई है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल की। अब अपने आंसर देखते हैं, आपका आंसर क्या होगा? Option number one, it uses separate channel for data transmission and flow control, तो इसलिए ज्यादा बेटर है एचटीटीपी से। एचटीटीपी जो है आपका हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, वो भी बता देता हूं। ये आपका वेब के लिए यूज होता है, इंटरनेट पर डाटा वगैरह हम जब सेंड करते हैं, किसी वेबसाइट को ओपन करते हैं तो उसे ये ट्रांसफर करता है। दूसरी चीज, इसका जो पोर्ट नंबर है वो आपका एक ही होता है, दैट इज एटी, मतलब एक ही पोर्ट से सारा डाटा आपका ट्रांसफर होता है। और ये आपका यूडीपी यूज करता है, यूडीपी कनेक्शन यूज करता है, मतलब आपको कनेक्शन, जो ये कनेक्शन है डाटा ट्रांसफर करने के लिए, इसमें एक्नॉलेजमेंट आपको नहीं मिलता, इसमें आपको एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलता, नॉर्मल आपका डाटा ट्रांसफर होता है, लेकिन टीसीपी के अंदर आपको एक्नॉलेजमेंट मिलता है, ठीक है जी। Next question, a data warehouse is, data warehouse क्या है ये आपको बताना है, बताइएगा सही आंसर क्या होगा।
थैंक यू शुभम, आपका प्यार एंड सपोर्ट है। ये डाटा वेयर हाउस, तो डाटा वेयर हाउस क्या है? कंप्लीट रेपोजिटरी ऑफ डाटा। जितना भी आपके डाटाबेस के अंदर डाटा है या हिस्टोरिकल डाटा है आपका, जो बहुत पुराना भी पड़ा है आपके पास, सभी का कॉम्बिनेशन आपका डाटा वेयर हाउस कहलाता है और प्रॉपरली मैनेज्ड होता है वो सारा का सारा डाटा। तो यहां पर आपके पास सही आंसर क्या बनेगा अगर अपने देखें, पहला ऑप्शन आपको दिया गया है contains numerous naming convention and format, named सिर्फ नेम कन्वेंशन रखता है, नहीं भाई। कंटेन्स ओनली करंट डाटा, नहीं भी, इसमें हिस्टोरिकल डाटा भी रहता है। Can be updated by end user, end user से अपडेट कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। Can organised around important subject area, ये ज्यादा बेटर है। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल सही होता है। Next question, which of the following is a programming language for creating special program like applet? Applet जो है वो कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आपकी बनती है वो आपको बताना है। होता क्या है मैं आपको बता देता हूं। These are the small program जो किसी वेबसाइट की फंक्शनैलिटी को बढ़ाती हैं और क्लाइंट साइड पर काम करती हैं, और इसे बनाया जाता है जावा लैंग्वेज के अंदर। ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल आपका सही उत्तर होगा, जावा लैंग्वेज के अंदर इसे बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, dash is a measure of how much the strength of the signal is reduced is passing through an medium. किसी भी मीडियम में जब हम डाटा ट्रांसफर करते हैं तो उसमें जो भी रिड्यूस हुआ है, रिडक्शन हुआ है, उसे क्या बोलते हैं वो आपको बताना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप, मैं साउंड अभी कुछ बोलता हूं तो आपने जनरली देखा होगा कि आप जि-, जैसे दूर, जितनी दूरी पर होते हो आपकी आवाज उतनी ज्यादा आपकी कम होती रहती है। जैसे कि एक तो स्पीकर चल रहा है हमारे घर के साथ वाले घर में तो हमें ज्यादा आवाज आएगी, एक चल रहा है कोई बीस घरों के बाद एक घर के अंदर आपका चल रहा है तो आवाज बहुत कम आएगी, आएगी सही लेकिन बहुत कम आएगी, मिनिमल से आवाज आएगी। तो साउंड की आपकी जो सिग्नल है उसमें क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, उसमें जो लॉस हो रहा है उसे क्या बोलते हैं वो आपसे पूछा है। तो सिंपल सी बात है, दो टर्मोलॉजी आपको बताता हूं, लॉस इन सिग्नल या reduction in signal is called what, attenuation बोलते हैं अपने इसे। और अगर मैं सिग्नल को क्या करता हूं, इंक्रीज करता हूं, उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाता हूं, तो उसे क्या बोलते हैं, उसे एम्पलीफिकेशन बोलते हैं।
ठीक है जी, तो ये आपको दो टर्मोलॉजी ध्यान में रखनी। Next question, which of the following best describe a network in which a company's data and application are stored at offsite data center that are accessed over the internet. आपका सारा डाटा इंटरनेट से एक्सेस किया जाएगा और इंटरनेट या फिर नेटवर्क पर किसी दूसरे सर्वर पर आपका डाटा रखा जाएगा, उसे क्या बोलते हैं वो आपको बताना है। उसे बोला जाता है जी आपका क्लाउड कंप्यूटिंग। ठीक है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, माइक्रोसॉफ्ट का क्लाउड कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म कौन सा है? ये मैं अक्सर बताता हूं अपनी क्लास के अंदर। तो उसका नाम है जी अजूरे। क्या आप क्लाउड कंप्यूटिंग कोई भी यूज करते हो? बिल्कुल आप यूज करते हो। Google Drive is also example of cloud computing. आपने जरूर पीडीएफ एक्सेस की होगी यहां से, या अपना आ, आपने एक्सेस अपने जीमेल के थ्रू होता है, उससे आपने जरूर कवर किया होगा गूगल ड्राइव। और इसमें आपको कितनी जीबी का फ्री डाटा मिलता है? पंद्रह जीबी का फ्री डाटा मिलता है इसमें आपको पंद्रह जीबी तक आपको फ्री डाटा मिलता है। Next question, Telnet helps in. Telnet क्या है ये आपको बताना है, किसके लिए यूज होता है आपको बताना है। जल्दी से बताइएगा सही आंसर क्या होगा। टेलनेट हेल्प्स इन, तो टेलनेट है ये आपका रिमोट लॉगिन के काम आता है। मैं टेलनेट के बारे में बताता हूं, दैट इज टर्मिनल नेटवर्क, ये टर्मिनल नेटवर्क है। दूसरी चीज रिमोट एक्सेस के काम आता है, रिमोट एक्सेस के काम आता है। टेक्स्ट बेस्ड ये आपका नेटवर्क है, मतलब सीयूआई बेस्ड है, कैरेक्टर यूजर इंटरफेस है, ग्राफिक्स का यूज इसमें आपका नहीं होता। Next question, all the information collected during database development is stored in, वो कहां होती है वो आपको बताना है। All the information collected during the database development, database अभी डेवलप्ड हुआ नहीं है, ड्यूरिंग है आपका, तो कहां वो स्टोर होगा वो आपको बताना है। That is also a very very important question. नई इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए, that is known as repository, उसे रेपोजिटरी बोला जाता है। ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टिकी की का मतलब क्या है ये आपको बताना है। अगेन अच्छा क्वेश्चन है, आपसे भी पूछा जाता है स्टिकी की को ऑन कैसे किया जाता है। अब कईयों के माइंड में है ना पिछले क्वेश्चन का डाटा वेयर हाउस क्यों नहीं आया, उसका रीजन ये भी है, डाटा वेयर हाउस हिस्टोरिकल डाटा को रखता है, करंट डाटा को साथ साथ। तो ये तो आप नया आप क्या कर रहे हो, डेवलप्ड कर रहे हो, तो करंट डाटा के बारे में ओनली आपसे पूछा गया है। तो स्टिकी की बेसिकली क्या होती है, स्टिकी की होती है फिजिकली हैंडीकैप्ड जो पर्सन है उस उनको क्या करना है, कंट्रोल एल्ट और शिफ्ट दबाने में प्रॉब्लम होती है, तो उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आपको वहां स्टिकी की का ऑप्शन देखने को मिलता है। ठीक है, अब इसे ऑन या ऑफ कैसे करते हैं, स्टिकी की के ऑप्शन को ऑन या ऑफ कैसे करते हैं ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इसके लिए आपको शिफ्ट की को फाइव टाइम प्रेस करना है एक साथ, तो उससे क्या होगा, ये ऑन ऑफ होता है स्टिकी की का ऑप्शन आपके लैपटॉप के अंदर। अगर आप विंडोज यूज करते हो तो आप यूज करके देख सकते हो। Next question, a dash is a 128 bit number used by software programmer to uniquely identify the location of a data object. शानदार क्वेश्चन, बताइएगा सही उत्तर आपका क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है, आपसे जो साइज के बारे में एग्जाम में बहुत बार पूछा था, तो कुछ मैं साइज यहां पर आपको बताऊंगा। That is known as GUID, that is global unique identification. ठीक है जी, अब आपसे अलग अलग जो पूछे जाते हैं लेंथ, वो देखिए आपसे पूछा था IPv4 की लेंथ कितनी होती है, वो होती है 32 बिट। IPv6 की कितनी लेंथ होती है, that is 128 bits. GUID की लेंथ कितनी होती है, तो अभी अपनों ने किया 128 बिट्स। मैक एड्रेस की आपकी लेंथ कितनी होती है, जैसे आप ईथरनेट एड्रेस भी बोल सकते हो, इसकी होती है 48 बिट्स। अब जो मैं लिखवा रहा हूं इसे जरूर जरूर कवर कर लेना, that is very very important. ASCII की आपकी वैल्यू कितनी होती है, अस्काई की होती है आपके पास सेवन बिट्स। ABCDIC कोड की कितनी होती है, उसकी होती है 8 बिट्स। यूनिकोड की कितनी होती है? That is 16 bits. Port address कितने का होता है, चाहे सोर्स या डेस्टिनेशन, वो भी आपकी होती है दैट इज 16 बिट्स। और बीसीडी का आपके पास कितना लेंथ होती है? दैट इज 4 बिट्स। अब ये मैंने इंपॉर्टेंट लेंथ्स आपको सारी लिखवा दी हैं, इसे जरूर जरूर कवर कर लेना, एग्जाम में आने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। लास्ट ईयर ये दो पूछे गए थे आपसे आरआरबी के अंदर। Next question, which of the following refers to the number of signal or symbol change that occur per second? किसी भी सिग्नल में जो भी चेंज किए जा रहे हैं, ठीक है, उसे किस नाम से जाना जाता है? डाटा जब हम ट्रांसमिशन करते हैं तब आपने देखा होगा आपके इंटरनेट की स्पीड घटती बढ़ती रहती है, यस और नो? जब आप मोबाइल में यूज करते हो इंटरनेट को तो उसकी स्पीड आपकी घटती बढ़ती रहती है। कभी वो 20 एमबीपी आपकी एम सॉरी केबीपीएस आ गई, फिर 300 केबीपीएस आ गई, फिर 500 आ गई, 1 एमबीपीएस, 2 एमबीपीएस अगर आप यूज करें तो उसमें बदलाव होते रहते हैं, तो वो बदलाव कहलाता है जी बॉड रेट।
तो आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है। आ, हमारा नया बैच शुरू हो चुका है S O I T officer का। आप में से कोई भी L I C I T officer, I B P S और आई टी ऑफिसर या फिर किसी भी इंडिविजुअल बैंक के आई टी ऑफिसर के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा है तो ये बैच आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो डेफिनेटली आप इसे ज्वाइन करिए, कवर करिए। इसमें अभी हम डी बी एम एस की शुरुआत कर चुके हैं और आप अगर अभी Unacademy प्लस पर नहीं है और आना चाहते हैं तो ER10 code use कर सकते हैं for maximum rebate and discount. ये आपको इस कोड से मिल जाएगा। और कितने आपके नए बैच शुरू हो रहे हैं Unacademy पर उसकी भी आपको डिटेल दे देता हूँ और उससे आप प्रॉपरली कवर करिएगा, टारगेट करिएगा। तो टॉप Educator के द्वारा थर्ड नवंबर से बहुत सारे नए बैच शुरू हो रहे हैं Unacademy पर and this is the best platform for bank exam preparation. Best Educator के द्वारा आपको Ranveer batch, Ranvijay C T batch and strong lineup of batches आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आपको एक नया फीचर मिल जाता है Unacademy पर। कोई भी बुक या पीडीएफ में आपका डाउट है उसकी फोटो खींचिए, एक क्वेश्चन पर क्रॉप करिए, आपको उसका वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। और आपका Unacademy पर कॉम्बैक्ट एग्जाम भी होता है, that is a scholarship test. Analysis के लिए भी आप इसे जरूर कवर अप करें। हर संडे सुबह 10 बजे, इस संडे भी आपका ये होगा और 36 क्वेश्चन होंगे, 50 मिनट का समय होगा, बाइलिंगुअल आपका होगा और फ्री रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और कोड मांगे अगर रजिस्ट्रेशन के लिए तो आप ER10 code use कर सकते हो। Now all set, let's crack it. अच्छे से प्रिपेयर करिए एग्जाम के लिए and definitely you will rock in your examination. तो मिलते हैं आपके नेक्स्ट सेशंस में। इस सेशन में इतना ही। Bye bye, take care.